हुए राश्ट्रपती जी से मिलने के बाद इस मुलाकात के बाद प्रधान मंत्री इसी दी तस्मीर राश्ट्रपती महमसें नमस्ते साथियों कि चुनाओं में जैसे हम लोगों को भी दोड़ दूप रहती हैं कि मिडिया के साथियों को भी भूत परिश्रम करना पड़ता है रात दिन दौड़ना पड़ता है अलग अलग लोकेशन को कवर करना पड़ता है तो आप लोगों ने भी बहुत कस्ट उठाया है मैं आशा करता हूं कि मिडिया जगत के सभी साथियों का स्वास्त अच्छा रहा होगा और पिखले एकाज सब्ताहा का जो विराम मिला है उसके कारण भी अब आप फ्रेश होकर के फिर से मदान में आये होंगे तो अठारवी लोगसभा और वैसे भी हमार यहां व्यक्ति के जीवन में अठारवी इसका बड़ा महत्त होता है एक नए कालखन में प्रवेश करता है टीनेज समाप्त करके यह अठारवी लोगसभा एक प्रकार से नई उर्जा युवा उर्जा और कुछ करक गुजरने के इरादे वाली यह लोगसभा है और आजहादी का अमरित बहुत सो के बात का यह पहला चुनाव है और एक प्रकार से यह वो 25 वर्ष है जो हमारे अमरित काल के 25 वर्ष है और जो 2047 देश जब आजहादी की शताब्दी मनाता होगा एक प्रकार से उन सपनों को साकार करने रहा एक बहुत महत्वपुन पड़ाव यह अठारवी लोगसभा है साथों एंडिये सरकार को तीसरी बार देश की सेवा करने का देश वाज़्यों ने आदेश दिया है आउसर दिया है मैं देश वाज़्यों का फिर से एक बार यह आउसर देने के लिए रदय से आभार व्यक्ट करता हूँ और मैं देश स्वाचियों को विश्वाद देता हूँ कि पिछले दो टम में जिस गती से देश आगे बढ़ा है समाज के हर क्षेत्र बेंग परिवर्तन साफ साफ नजर आ रहा है 25 करोड लोगों का गरीबी से भार आना यह अपने आप में हर भारतिय के लिए बड़ा गर्व का विश्वाद दिलाता हूँ कि 18 लोगसभा में भी हमारी पांच साल के कारकाल में भी हम उसी गती के साथ उतने ही समर्पन भाव से कि देश की आशा अकांशाव को पूर्ण करने में कोई कमी नहीं रखेंगे आज सुबह एंडिय की मिटिंग हुई थी एंडिय के सभी साथियों ने मुझे फिर से एक बार इस दाइत्व के लिए पसंद किया है और सभी एंडिय के साथियों ने राश्पती मंत्री के रूप में काम कर एक निमंत नियुक्ति दी है और मुझे शपत समारों के लिए और मंत्री परिश्यत के सदस्यों के सूची के लिए उन्होंने सूचित किया है मोटे तोर पर मैंने राश्पती जी को कहा है कि हमें नव तारिक शाम को सुविदा रहेगी अब बाकी डिटेल तो राश्पती भवन वरकाउट करेगा और हम तब तक मंत्री परिश्यत की सूची राश्पती जी को सुप्रत करेंगे उसके बाद सपत समारों होगा साथ्यों सरकार एंडिये की एक प्रकार से एंडिये 1 एंडिये 2 एंडिये 3 एक निरंतरता है और हमारे संकल्पों को लेकर के सूचासन के प्रति हमारी प्रतिवद्धता को लेकर के और देश के सामान ने जनके सपनों को पुरा करने के प्रयास के रुप में हैं इस निरंतरता को हम और अधिक उर्जा के साथ और अधिक व्यापक विजन के साथ आगे बढ़ाएंगे और समय सिमा में लक्षों को प्राप्त करने का हमारा प्रयास रहेगा कि 2014 में मैं बहुत नया था मुझे अब एक लंबे समय तक इस कारका अनुभव मिला है मारी टीम को अनुभव मिला है और इसलिए हमारे लिए अब तुरंत ही काम को आगे बढ़ाना बहुत ही सरल रहने वाला है और इस अनुभव का लाभ भी देश की सेवा करने में मिलने वाला है इन दस साल के कारकाल के दर्मियान भारत की बैश्विक जो चबी बनी है दुनिया के लिए एक विश्व बंधू की रूप में भारत उभरा है इसका मक्सिमम एडवांटेज अब शुरू हो रहा है और मुझे पक्का विश्वांत है ये पांच वर्ष बैश्विक परिवेश में भी भारत के लिए बहुत उप्योगी होने वाले हैं दुनिया अनेक संकटों से गुजर रही है अनेक तनावों से गुजर रही है अनेक आपदाओं से गुजर रही है ऐसी विकट परिस्तिती दुनिया ने बहुत लंबे अर्षे के बाद देखी है हर देश इन सारी समस्याओं के बीश अपने आपको बचाए रखना बढ़ाते रहना चुनोतियों का डगर डगर पर सामना कर रहा है हम भारत वाले रोग हम भारत वासी खुद नशीब हैं कि इतने बड़े संकटों के बावजूद भी हम आज विश्व की सबसे तेज गती से बढ़ने वाली एकनोमी के रूप में जाने गए हैं ग्रोथ के विशे में भी दुनिया में हमारी भावाई हो रही हैं अब एक स्टेबल गवर्मेंट मिलने के कारण और परिचीत व्यवस्था और नेत्रत मिलने के कारण दुनिया का भारत के प्रती रुजहान भारत के प्रती उनका आना बहुत तेज गती से होने वाला है और मुझे विश्वास है कि देश के सभी राज्यों को इसका लाब मिलेगा देश की युवात पीड़ी को सबसे ज़्यादा लाब मिलेगा विकांस के नए उचाईयों को छूने में एक वैश्विक भागीदारी का वातावरण आने वाले पांच साल में बनने वाला है तो इसी संकल्पों और आदर्शों के साथ हम आगे बढ़ेंगे मैं राश्पती जी का रदय से आभार व्यक्त करता हूं कि एक बहुत बड़े महत्वपूंदाईत्व के लिए उन्हों ने मुझे निमंत्रित किया हैं आप सबका भी दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद तैंक्यू